Hi everyone, welcome to Cell Competitive English Learning. आज हम एक homonym डिस्कस करेंगे जो हाईली इनकरेक्टली यूज़ होता है। Homonym होते हैं similar sound and similar spelt words word with different meaning. तो आज का जो हम homonym डिस्कस करने वाले हैं वो है Affect vs Effect. चलिए देखते हैं कब कौन सा कहाँ यूज़ होगा। शुरू करते हैं। Affect vs Effect. Affect जो है वो वर्ब है, इफ़ेक्ट जो है वो नाउन है। ये बेसिक रूल है एक, ठीक है, थंब रूल। वर्ब, जब ये affect word as verb use होगा तब इसका मीनिंग होगा असर या प्रभावित करना। ओके, असर या प्रभावित करना। और इफ़ेक्ट जो है वो एक नाउन है, तो इसका क्या मीनिंग है? इसका मीनिंग है परिणाम, यानी कि रिजल्ट, कॉन्सिक्वेंसेस। ओके, चलिए अब मैं एक एग्जांपल लेती हूँ। Smoking dash his lungs and the dash is lung cancer. अब smoking dash his lungs, smoking ने उसके लंग्स को क्या किया, प्रभावित किया। तो यानी कि मुझे यहाँ क्या यूज़ करना है, वर्ब यूज़ करनी है, इसलिए यहाँ पे क्या आएगा, smoking affected his lungs and the, अब मुझे क्या कहना है और नतीजा क्या निकला, रिजल्ट क्या निकला, कैंसर, लंग कैंसर। तो मुझे यानी कि यहाँ पे रिजल्ट वर्ड फिट करना है, तो अब यहाँ पे क्या आएगा, इफेक्ट। तो मैंने आपको एक ही सेंटेंस में दोनों वर्ड्स यूज़ करके दिखाए कि एक एज नाउन यूज़ हो रहा है और एक एज वर्ब, ठीक है। तो जो बेसिक थंब रूल है वो यही है कि Affect जो है वो वर्ब की तरह यूज़ होता है, Effect जो है ई वाला है जो वो नाउन की तरह यूज़ होता है। आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं, ए फॉर एक्शन परफॉर्म्ड, ठीक है, एक्शन परफॉर्म्ड मतलब वर्ब, तो ए वाला क्या है, वर्ब है। ई मतलब एंड रिजल्ट, एंड रिजल्ट परिणाम वाला कौन सा है, इफेक्ट, ठीक है। चलिए आपको इसके लिए मैं एक कोड भी बताती हूँ जिससे ये जो रूल है वो हमेशा याद रहे। रेवन, रेवन, रेवन से रिमेंबर Affect is a verb, R stands for this, A stands for this, V stands for this, and E stands for effect is a N noun. Okay? तो Affect और Effect का डिफरेंस याद रखने के लिए हमने एक कोड वर्ड याद कर लेना है, रेवन। रेवन का मतलब है आर से है रिमेंबर, ए से है Affect is a, we से है वर्ब एंड ई से है Effect is a, एन से है नाउन। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, थोड़े और एग्जांपल्स करते हैं। जैसे मैं बोलूँ the cold weather dash the crops. Cold weather ने क्या किया, प्रभावित किया क्रॉप्स को। अगेन मुझे क्या यूज़ करना है, वर्ब यूज़ करनी है, तो क्या आएगा, the cold weather affected the crops. Similarly one more example, और क्या एग्जांपल कर सकते हैं इसका, जैसे the song dash her mood. Song ने उसके मूड को क्या किया, मूव मतलब, मूव किया, प्रभावित किया, अ, उस पर मतलब इम-, अ, असर डाला। तो अगेन यहाँ पे क्या आएगा, अफेक्टेड। चलिए अब आप एग्जाम्पल करते हैं इफेक्ट के। What were the dash of second world war. तो ऐसे क्वेश्चंस जनरली पेपर्स में आते हैं, तो वहाँ पे कभी आपने नोटिस किया हो तो कौन सा वर्ड यूज़ होता है, ए वाला या ई वाला। अब हम पूछ रहे हैं कि सेकंड वर्ल्ड वार के क्या रिजल्ट रहे, क्या कॉन्सिक्वेंसेस रहे, क्या परिणाम रहे। तो इसलिए यहाँ पे क्या आएगा, what were the, were लगा है, प्लूरल में लगा है, इसीलिए इफेक्ट वर्ड को हम प्लूरल में यूज़ करेंगे, what were the effects. ठीक है, what were the effects of second world war. Similarly <clears throat> जैसे ये वर्ड्स होते हैं ऑन, एन, the, into, take, ठीक है, इन वर्ड्स के बाद में जो वर्ड आएगा वो हमेशा इफेक्ट होगा। इन वर्ड्स को Affect फॉलो नहीं कर सकता। ठीक है, इन वर्ड्स के बाद में जो नेक्स्ट वर्ड आएगा वो क्या होगा, ये वाला इफेक्ट, यानी कि नाउन आएगा। अगर ये वर्ड्स है उसके बाद डैश है तो आप इफेक्ट यूज़ करेंगे, Affect यूज़ नहीं करेंगे। फॉर एग्जांपल The prescribed medicine had an dash on the patient. अब मुझे एन के बाद यूज़ करना है, अगेन एंड रिज़ल्ट की बात हो रही है कि उस पर परिणाम रहा उस आ, उसका मेडिसिन का पेशेंट पे, ठीक है। एंड रिजल्ट की बात कर रहे हैं अगेन, और एन के बाद में मुझे लगाना है, तो एन के बाद में मैंने अभी बताया कि Affect फॉलो नहीं करेगा, क्या आएगा, इफेक्ट। तो यहाँ पे क्या आएगा, इफेक्ट। इतनी बात क्लियर हुई। चलिए, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि Affect ए वाला जो है वो वर्ब है, ई वाला जो है वो नाउन है, ठीक है। और जनरली जो ए वाला एज वर्ब यूज़ होता है तो उसका मीनिंग क्या होता है, उसका मीनिंग होता है प्रभावित करना, असर करना, ठीक है। तो एज वर्ब उसका एक और सेकंड मीनिंग होता है जिसका मतलब होता है प्रिटेंड, ठीक है। एज वर्ब ही, एज वर्ब ही इसका सेकंड मीनिंग भी है प्रिटेंड। जैसे मैं बोलूँ she dash concern for her mother in law, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे हम कहना चाह रहे हैं, अगर मुझे Affect और Effect में से कुछ लगाना है यहाँ पे, तो फिर मैं प्रिटेंड की सेंस में यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे अगर मैं वर्ड लगाना चाहूँ कि प्रभावित किया या असर किया, वो तो सूट नहीं कर रहा ना मीनिंग। तो यानी कि मैं यहाँ पे Affect वर्ड को कैसे यूज़ कर रही हूँ, प्रिटेंड की सेंस में, कि उसने अपनी मदर इन लॉ की तरह के प्रति जो कंसर्न है वो दिखावा किया कंसर्न का, ठीक है। तो दिखावा करने के लिए यहाँ पे प्रिटेंड, प्रिटेंड यानी अफेक्टेड। समझ में आया? अभी तक हमने जो पढ़ा वो ये है बेसिक थंब रूल जो हमेशा याद रखना है, जिससे 90% आंसर सही हो जाएंगे, वो ये है कि Affect, ए वाला Affect जो है वो वर्ब है जिसके दो मीनिंग्स होते हैं, एक तो प्रभावित करना है, असर करना, ठीक है, दूसरा मीनिंग होता है प्रिटेंड। और जो ई वाला है Effect वो नाउन है जिसका मतलब होता है एंड रिजल्ट, कॉन्सिक्वेंसेस, ओके। अब आते हैं एक्सेप्शंस पे। जैसे कि मैंने बोला था कि मैं हर टॉपिक बेसिक से एडवांस तक कवर करूंगी, इसीलिए अगर एक्सेप्शंस ना बताऊं तो अधूरा है। चलिए एक्सेप्शंस डिस्कस करते हैं। ये जो Affect वर्ड है, this can also be used as noun but very rare, specially in psychology. And this effect word can also be used as verb, ठीक है। जब ये affect word as noun use होगा तब इसका मतलब होगा Display of emotion. For example, his facial expressions had a humorous dash. उसके जो फेशियल एक्सप्रेशंस थे उनका कैसा डिस्प्ले ऑफ इमोशन था, ह्यूमरस। यानी कि मैं यहाँ पे क्या यूज़ कर रही हूँ, डिस्प्ले ऑफ इमोशन सेंस में वर्ड मुझे यूज़ करना है। तो डिस्प्ले ऑफ इमोशन सेंस में जब हम यूज़ करेंगे और वो भी क्या लगाएंगे, और एज नाउन यूज़ कर रहे हैं अब यहाँ पे हम, इसलिए क्या यूज़ होगा, Affect. ठीक है, जब हमने डिस्प्ले ऑफ इमोशन के सेंस में यूज़ करना है और ऊपर से इफ़ेक्ट या Affect में से लगाना है तो Affect यूज़ होगा, वो भी एज नाउन। क्लियर हुआ? अब आते हैं इफ़ेक्ट एज वर्ब। जब इफ़ेक्ट एज वर्ब होती है, वर्ब यूज़ होती है, तो उसका मतलब होता है टू मेक हैपन, यानी कि बदलाव लाना। इसीलिए जब जब ये ऐसे यूज़ होगा तो जनरली सेंटेंस में चेंज वर्ड होगा, ठीक है, या फिर ट्रांजिशन वर्ड होगा, ट्रांसफॉर्म वर्ड होगा, ठीक है, रिफॉर्म वर्ड हो सकता है। मतलब जो जो जैसे वर्ड्स जो बदलाव को इंडिकेट करते हैं। अब जैसे मैं एक इसका एग्जांपल लूँ, it is difficult to dash change. हम इसमें कह रहे हैं कि बदलाव लाना मुश्किल है और मुझे इफ़ेक्ट या Affect यूज़ करना है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं क्या यूज़ करूँगी, इफ़ेक्ट, ठीक है। और यहाँ पे इफ़ेक्ट कैसे यूज़ हुआ है, as verb, to plus first form of the verb. To plus first form of the verb को क्या बोलते हैं, इन्फिनेटिव। समझ में आया? चलिए आगे चलते हैं। मैंने आपके लिए कुछ फिलअप्स तैयार किए हैं। अगेन आपको इनका आंसर फाइव सेकंड्स में करना है, साथ में आ, सारे रूल्स ध्यान रखने हैं। थंब रूल हमेशा वही है कि इफ़ेक्ट जो है वो नाउन है, Affect ए वाला जो है वो वर्ब है, ठीक है। बाकी एक्सेप्शंस भी माइंड में रखनी है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो एक्सेप्शंस भी साथ में लेके चल रही हैं, बट अगर डेली रूटीन जनरल लाइफ की बात करें तो बस थंब रूल याद रखें काफ़ी है, ठीक है। But exam point of view से एक्सेप्शंस भी ध्यान में रखनी है। तो मैंने हर तरह का एक एग्जाम्पल डाला है, तो आपको ना सिर्फ ये बताना है कि इफ़ेक्ट आएगा या Affect आएगा, साथ के साथ उसका ये भी मीनिंग भी बताना है कि वो एज नाउन यूज़ हुआ है या एज वर्ब यूज़ हुआ है, या फिर उसका मतलब क्या मीनिंग है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं अपनी स्टॉप वॉच निकाल लूँ।
ओके, चलिए पहला सेंटेंस है, Does one's personality dash one's success? Time starts now. Stop. हम यहाँ पे क्या बात कर रहे हैं कि क्या किसी की पर्सनैलिटी जो है उसकी सक्सेस पे असर डालती है, उसकी सक्सेस को प्रभावित करती है। तो यानी कि हम कैसे बात कर रहे हैं, एज वर्ब, है ना। जब मैंने बोला था एज वर्ब यूज़ करेंगे और प्रभावित करना, असर डालना मीनिंग होगा, तो क्या यूज़ होगा, ए वाला। इसीलिए यहाँ पे क्या आना है, Affect. समझ में आया? Next, did his retirement has any dash on his family? Time starts now. Stop. क्या उसकी रिटायरमेंट का कोई एंड रिजल्ट, अ, उसकी फैमिली पे पड़ा? मतलब हम एंड रिजल्ट की बात कर रहे हैं, फाइनल कंक्लूजन, कॉन्सिक्वेंस की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या यूज़ होगा, Affect एज नाउन। समझ में आया? चलिए ठीक है, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ravi took the news of his transfer with little dash. Time starts now. Stop. यहाँ पे हम कह रहे हैं कि रवि ने अपनी ट्रांसफ़र की न्यूज़ को विद लिटिल, विद लिटिल क्या लिया, with little display of emotion, है ना। हम यहाँ पे as display of emotion use कर रहे हैं। जब हम डिस्प्ले ऑफ इमोशन की सेंस में यूज़ करते हैं तो कौन सा वर्ड आता है, Affect. और वहाँ पे वो Affect वर्ड कैसे यूज़ हो रहा होता है, एस, एस नाउन। ठीक है, अब यहाँ पे ये वाला Affect आएगा और बट ये एज वर्ब नहीं यूज़ हुआ यहाँ पे, ये एज what क्या, क्या यूज़ हुआ है, एज नाउन। चलिए आगे चलते हैं। We have to give the changes time to take dash. Time starts now. Stop. Again एक बार हम यहाँ पे क्या यू-, अ, क्या बात कर रहे हैं, फाइनल रिजल्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है, एंड रिजल्ट की बात कर रहे हैं कि चेंजेस को, अ, फाइनल एंड तक पहुँचने में समय लगता है, तो फाइनल रिजल्ट, फाइनल कॉन्सिक्वेंस की जब हम बात करते हैं तो वहाँ पे क्या यूज़ होता है, Affect, ई वाला नाउन। तो यहाँ पे क्या आएगा, Affect. चलिए नेक्स्ट सेंटेंस पे चलते हैं। The new captain will dash positive changes in the team. Time starts now.
Stop. क्या कह रहे हैं हम यहाँ? बदलाव की बात कर रहे हैं कि जो नया कैप्टन है वो टीम में पॉजिटिव बदलाव लाएगा, ठीक है। जब बदलाव लाने की बात होती है तब मैंने आपको बोला था कि इफ़ेक्ट वर्ड वर्ड यूज़ होता है। कैसे यूज़ होता है? एज वर्ब। विल, विल यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है, यानी मुझे मेन वर्ब लगानी है, तो मेन वर्ब यहाँ पे इफ़ेक्ट यूज़ होगी एज वर्ब, ठीक है। चलिए अब यहाँ इन दो सेंटेंसेस में फ़र्क क्या है? यहाँ पे भी चेंजेस वर्ड आया है, यहाँ पे भी चेंजेस वर्ड आया है, दोनों में इफ़ेक्ट यूज़ हो रहा है, पर यहाँ पर इफ़ेक्ट जो है एज वर्ब है और यहाँ पे इफ़ेक्ट जो वर्ड है वो एज नाउन है, यानी कि एंड रिजल्ट की बात कर रहे हैं, फाइन, फाइनल, अ, रिजल्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सिर्फ चेंजेस, बदलाव की बात हो रही है। यहाँ पे बदलाव लाना, जहाँ पे बदलाव लाने की बात होगी वहाँ पर इफ़ेक्ट वर्ड जो है वो एस क्या यूज़ होगा? वर्ब। चलिए आगे चलते हैं। News anchors can have a huge dash on public opinion. Time starts now. Stop. Again हम यहाँ पर कैसे बात कर रहे हैं, एक तो मुझे नाउन यूज़ करना है और ऊपर से हम परिणाम एंड रिजल्ट की बात कर रहे हैं, तो एंड रिजल्ट की जब जब बात होगी तो क्या आएगा? Effect as noun. Next, the special dash in movies are added with the help of software. आपने जनरली सुना होगा स्पेशल इफेक्ट्स, है ना, मूवीज़ में स्पेशल इफेक्ट्स डाले गए हैं, ठीक है। तो वो कौन सा वाला इफेक्ट होगा, सोचिए। Time starts now. Stop. Again हम यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं? एंड रिजल्ट की, फाइनल रिजल्ट की, कॉन्सिक्वेंसेस की, तो इसलिए यहाँ पे क्या आएगा? द स्पेशल इफेक्ट्स आएगा, ठीक है, क्योंकि एज नाउन यूज़ कर रहे हैं। इफेक्ट्स एस क्यों लगेगा? क्योंकि यहाँ पे आर लगा है प्लूरल में। चलिए next sentence, the new rule regarding the policy will go into dash tomorrow. Time starts now. Stop. Again इस सेंटेंस में हम एज फाइनल की तरह डिस्कशन कर रहे हैं कि वो फाइनली कल लॉन्च हो जाएगा, है ना। हम यही कह रहे हैं कि वो जो नया रूल है पॉलिसी के रिगार्डिंग फाइनली कल लॉन्च हो जाएगा। जब हमने फाइनली एंड रिजल्ट की बात करनी है तब तब क्या आएगा। और हम मैंने पहले भी बोला था कि कुछ वर्ड्स बताए थे एंड द, uh, इनटू टेक, ऐसे वर्ड्स के बाद में अगर हमने वर्ड यूज़ करना है तो वो हमेशा क्या होगा? इफेक्ट। चलिए next, hugs can have a positive dash on a person's immune system. चलिए टाइम स्टार्ट्स now.
Stop. Hugs का क्या हो सकता है? पॉजिटिव एंड रिजल्ट हो सकता है on a person's immune system. Again मैं यहाँ पे कैसे बात कर रही हूँ एंड रिजल्ट की, पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है, तो वो एंड रिजल्ट होते हैं। तो अगेन यहाँ पे क्या आना है? इफेक्ट। अच्छा, इसी सेंटेंस को अगर मुझे Affect से बनाना होता है, ए से बनाना होता तो कैसे बनता? जैसे मैं लिखूँ hugs can dash a person's immune system in a positive way. अब मैंने पॉजिटिव के साथ नहीं लगाया, ठीक है। अब मैं क्या कह रही हूँ, हग्स जो है एक किसी पर्सन के इम्यून सिस्टम को पॉजिटिव तरीके से प्रभावित कर सकते हैं, असर डाल सकते हैं। जब प्रभावित कर सकते हैं, असर डाल सकते हैं कि सेंस में हम यूज़ करते हैं, तो वहाँ पे क्या आता है? Affect एज वर्ब। क्लियर हो गया? चलिए लास्ट सेंटेंस है हमारा, he dash a Spanish accent. Time starts now. Stop. तो मैंने क्या बोला था कि जो Affect वर्ड है, ही डैश अ स्पेनिश एक्सेंट, तो यानी कि मुझे यहाँ पे वर्ब यूज़ करनी है, ठीक है। तो वर्ब तो दोनों यूज़ हो जाते हैं, इफेक्ट भी यूज़ हो जाता है, Affect भी यूज़ हो जाता है। जो इफेक्ट वाला, अ, वर्ड है वो एज वर्ब यूज़ होता है, तो वहाँ पर बदलाव मीनिंग होना चाहिए। यहाँ पे बदलाव जैसी तो कोई मीनिंग नहीं है, और यहाँ पे प्रभावित किया या असर डालना भी मीनिंग नहीं है, यहाँ पे प्रिटेंड मीनिंग आ रहा है, ठीक है। होना यूज़ क्या है? अफेक्टेड, मतलब उसने स्पेनिश एक्सेंट जो है वो प्रिटेंड किया, शो किया, ठीक है, शो ऑफ, ठीक है। तो यहाँ पे अफेक्टेड वर्ड यूज़ होगा, बट इसका मीनिंग प्रभावित करना या असर डालना ना हो कि प्रिटेंड है, ही pretended a Spanish accent. Clear है? चलिए, I hope आपको Affect और Effect की कंफ्यूजन जो है अब दूर हो गई हो गई। बेसिक जो थंब रूल हमेशा जो हमें याद रखना है वो यही है कि Affect जो वर्ड है, ए वाला जो वर्ड है वो वर्ब है, और जो ई वाला Effect है वो नाउन है, ठीक है। बाकी एक्सेप्शंस जो हैं वो भी माइंड में रखनी है, पर लेकिन जो बेसिक थंब रूल है अगर आप उसको याद कर लेंगे तो 90% आप सही ही वर्ड यूज़ करेंगे। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और जाने से पहले, दुनिया आपके उदाहरण से बदलती है, ना कि आपकी राय से।